हलो दोस्तों मैं विवास आपका स्वागत करता हूँ वाट नेक्स पे आज हम लोग जिस स्मार्टफोन के बार में बात करेंगे वो लॉंच किया है इस फोन का नाम रखा गया है ZTE Blade V8 इसमें जो डिस्प्ले दिया गया है वो एक 5.2 इंच का Full HD डिस्प्ले है प्रोसेसर जो इस फोन में दिया गया है वो है Qualcomm Snapdragon 435 का एक OctaCord प्रोसेसर अगर मेमोरी को देख लिया जाती है फोन दो अलग अलग वर्शनों में लॉंच हुआ है एक वर्शन इस फोन का लॉंच हुआ है 2GB RAM और 16GB internal storage के साथ और एक वर्शन इसका लॉंच हुआ है 3GB RAM और 32GB internal storage के साथ अगर कैमेरा को देख लिया जातो इस फोन में जो rare camera दिया गया है वो एक dual lens camera है जिसमें से एक lens है 13MP का और एक lens है 2MP का और front camera इस फोन में दिया गया है 13MP का दोनों कैमेराओं के साथ ही एक LED Flash भी दिया गया है इस फोन में फोन में जो बैटरी दिया गया है वो है 2730 एमेज का एक लिथियामेन बैटरी सेंसर जो इस फोन में दिया गया है वो है Proximity Sensor और Gyroscope इसके अलाबा इस फोन में एक Fingerprint Scanner भी दिया गया है यह फोन एक Dual SIM फोन है और आप दो Nano SIM इस फोन में यूज कर सकते हैं अगर Connectivity को देख लिया आ जाए तो यह फोन एक 4G LTE Enabled फोन है और इसमें आपको Bluetooth और Wi-Fi का Connectivity भी मिल रहा है फोन में जो OS दिया गया है वो Android का latest version Android 7 No God का यह phone market पे launch हुआ है चार कलरों पे एक है Dark Grey, एक है Silver, एक है Champagne Gold और एक है Rose Gold इस फोन के price को अभी तक ZTE ने disclose नहीं किया है बहुती जल ZTE इस फोन के price details भी available कर देगा तो दोस्तों यह था Specification of ZTE Blade V8 का अगर यह वीडियो आपको अच्छा लेगे तो please like this video, comment on this video और please अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को share करे और future में अगर आप ऐसे वीडियो के और updates पाना चाते है तो please subscribe करें What Next को मैं आपको updates देता रहूंगा Thank you for watching this video, bye bye